केमसी कैंसर संस्थान, केमसी, हेल्थ सिटी, बागपत रोड, मेरट, उत्री भारत का आधुनिक्तम, एवं, अत्यांत सुरक्षित, रोबोटिक, रेडियो थेरेपी, वाइटल बीम, जो साइबर नाइफ की तुलना में एकदम सही वे सुरक्षित है, रैपिट आर्क से सुसर संस्थान, 24 x 7, हर प्रकार की कैंसर के आउपरेशन, क्यूमो थेरेपी और प्रतेक प्रकार की रेडियो थेरेपी पर रेडियो सर्जरी उपलब्ध है, कैंसर को पहचान निकले, आधुनिक्तम, पैट, सीटी, उचित शुल्पर उपलब्ध है, प्रदेश के उर्जा राज इसका कारे भी तेजी से पोहन होने की तरफ बढ़ रहा है, इसके पूरा होते ही मेरट के विकास को भी गती मिल जाएगी, दरसल ओरजा मंत्री सोमेंदर तोमर, आज मोधी सरकार की 9 साल की उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाने के उद्धिर से मीडिया से वारता कर रह मैं देश के सुचे परदान मंत्री जी का धन्यवाद करना चाहूँगा, हिंदुस्तान जो विश्व गुरू था, आज हिंदुस्तान का मान सम्मान पूरे विश्व है, पंतराश्य इस्तर पर, एक सरुप्रियर नेता के रूप में मानी मोधी जी की पहचान, और देश के स देश के सुची परदान मंत्री पूरे विश्व में देश का मान सम्मान बढ़ाने का काम है, यदी मैं बात करूं हिंदुस्तान की, तो दोजार चोदे से पहले जीस तरह की व्यूस्ता देश के अंदर थी, हम लोग बात करें इंप्रा की, हम लोग बात करें एजुकिसन की हम लोग मेडिकल चेत्र की बात करें, यानि हर चेत्र में आज देश के सुची परदान मंत्री के नित्रत वाली संद्राद देश के अंदर काम करें, नहीं तो पहले हम लोग देखते थे कि हिंदुस्तान की जो चवी थी, यदी हमारे देश के वरिश परिश्व में जाते थ तो विदेश, उस देश में जाने वाला परदान मंत्री यह सोचता था, कि हिंदुस्तान से आएं तो कुछ और कुछ मांगने के लिए आए, लेकिन आज वो चवी सुचरी है, आज हम सिर्प लेने वाला नहीं हम देने वाले देश की इस्तिति में है, जी ट्वन्टी की हम लोग देख रहे हैं कि हमारी उनिवस्टी आज नेक की ग्रेडिंग में आ आगे आ रहे हैं, आज एनिपी के माद्यम से भी शिक्षा के चेत्र में हम लोग नहीं नहीं निप्यों के साथ है, शिक्षा की गुर्वत्ता को आगे बढ़ाने के लिए काम है, यानि मैं कह सकत हूं कि आज सामाजी की स्थाप है, हम लोग देखें तो स्वास्ती के चेत्र, हर चेत्र में हमारी सरकार खाम कर रही है, तो छोड़े हमारे व्यापारी होते थे, उनके लिए सरकार जो योजनाई लेकर आई है, आज देश के स्वी परधानमंत्री के निप्रत में, हम लोग आज आज देखेंगे, आज देखेंगे, आज मैं ये भी कह सकता हूं कि हमारे नोजवान, कैदी मैं हिंदुस्तान की बात करता हूं, तो विश्वा सबसे युवा रहाष्ट अपना हिंदुस्तान है, युवा का एक इस तरह का विदेश जाने का जो होता था सपना, आज वोही स्वीदाय, यानि हम लोग देखते हैं कि 33,500,000 गर्वोड का निवे सिर्वे उपी के हुआ है, यानि आज विश्वास पैदा हुआ है सरकार के, आज कानु विश्वास पैदा हुई है, वो को लगा है कि आज प्रदेश प्रदेश बदल रहा है, हम लोग चिकिस्या की छेतर की बात करें, हर चिले में एक मेडिकल पॉलिश बने, लगवाद उन्सर्ट मेडिकल पॉलिश पूरे पड़ेश के अंदर त्यार हुए, और सोले मेडिकल पॉलिशों के हम लोग काम कर रहे हैं, यानि सरकार की योजना, चाहे हम लोग वन नैसन वन रासनकार की बात करें, वन गरीन वन नैसन की बात करें, आज पूरे देश एक मेवस्ता लागू हो, उसी तर सब विश्यों को लेकर हमारी सरकार आगे बढ़ रही है और देश के प्रधानमंति मानिय होदी जी हमेशा बार्टी जनता पार्टी के कारिकरताओं से यही निवेदम करते हैं कि हम लोग सेवाई संकल्प के साथ और सबका विकास इस विश्वास के साथ और सबके प्रियास के साथ आगे बढ़े हैं और मुझे बताते हैं कि देश के अंदर लगवाक अच्छी करोड लोग को हम लोग खादाम पुलब करा देश आज कहीं कोई भूका ना रहे कहीं किसी तरह की समस्या ना हो उस दिशा में देश हमारा आगे है इस खबर में फिलाल इतना ही आप देख आगे हैं आगे हैं पूलब करा देश दिशा आगे।